होस्टिंग का मतलब फर्स्ट टाइम आप जो है होस्टिंग में आए हैं। आप स्टोरी से आपकी प्रमोशन होके होस्टिंग में आए हैं, that's great, very nice. Dilip sir का भी बहुत बढ़िया स्टोरी पार्ट रहा। दिलीप सर के बच्चे जो है आज वेल सेटल्ड हैं, जज जज है बच्चा, एक जज की पोस्ट अच्छी खासी पोस्ट होती है, पूरी फैमिली वेल सेटल्ड है, लेकिन उसके बाद भी जो है rcm business कर रहे हैं। तो उसके पीछे एक साइंटिफिक लॉजिक क्या है कि जज जो है ना वो अपने उनका एक दायरा है, आ, वो दस पंद्रह बीस लोगों तक सीमित, मतलब उनको जॉब दे सकते हैं, नौकर चाकर रख लेंगे, ड्राइवर रख लेंगे। लेकिन दिलीप सर जिस इंडस्ट्री के अंदर हैं ये हजारों लाखों लोगों को रोजगार दे सकते हैं। तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है, इसलिए दिलीप सर आज जो है जबरदस्त तरीके से काम कर रहे हैं, वंडरफुल। और पंकज बोस जी की जो है बहुत बेहतरीन तरीके की ट्रेनिंग रही हरीश संजीवनी के ऊपर, वंडरफुल, एक एक चीज के ऊपर जो है ना अच्छे से बारीक से जो है आपने बात की, that's great, very nice sir. मैं बात करता हूं नेटवर्क मार्केटिंग के, बाकी सारी चीजों को सर एक्सप्लेन कर देंगे लास्ट में। नेटवर्क मार्केटिंग, आप और मैं एक ऐसी इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहे हैं जो इंडस्ट्री टाइम, मनी और सिक्योरिटी तीनों चीजें एक ही प्लेटफॉर्म पर देती है। यानी भरपूर समय अपने को मिल सकता है, भरपूर पैसा मिल सकता है, भरपूर सिक्योरिटी मिल सकती है। एक बात बोलते हैं कि आ, एक बुझी हुई मोमबत्ती जो है ना किसी दूसरी मोमबत्ती को नहीं जला सकती, लेकिन एक जली हुई मोमबत्ती हजारों मोमबत्तियां जला सकती है। तो वो एक जली हुई मोमबत्ती हमारी जिंदगी के अंदर आए रिस्पेक्टेड राकेश शर्मा सर, जिन्होंने हमें जो है इस बिजनेस की एजुकेशन दी, हमें सिखाया कैसे हम आपको इस इंडस्ट्री के अंदर काम करना है। तो उन्होंने हमें सिखाया, ये हुआ लर्निंग का पार्ट। उसके बाद हमने कुछ लोगों को सिखाया, ये हुआ टीचिंग का पार्ट। उसके बाद कुछ हमारे डुप्लीकेट तैयार हुए, वो हुआ डुप्लीकेशन का part. L T D, learn teach and duplicate का ये पार्ट है। आपको जो सिखा रहा है वो चीज आपको नीचे भी सिखानी है और उस उ, उसी तरह से आपके जो है डुप्लीकेट तैयार होंगे। इसके लिए कुछ पॉइंट हैं जिनके ऊपर अपने को जो है काम करना होगा। आ, वो पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, एक भी पॉइंट उसमें ऐसा नहीं है जिसको हल्के में लिया जाए, बहुत सीरियस लेने वाले वो पॉइंट हैं, क्योंकि आप अकेले नहीं हैं इस इंडस्ट्री के अंदर। आपके साथ में अगर दो लोग ज्वाइन हुए हैं तो दो लोगों का भविष्य है। आपके साथ में अगर सौ लोग ज्वाइन हैं तो सौ लोगों का भविष्य आपके साथ जुड़ा हुआ है। आप लोगों के साथ में अगर पचास हजार लोग हैं तो पचास हजार लोगों का भविष्य आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ है। तो इसके लिए अपने को काम क्या करना है, सबसे पहला काम जो हमेशा आपको करते रहना है वो है लर्निंग एटीट्यूड। हमेशा जो है सीखने की ललक रखनी है, भूख रखनी है सीखने की। लर्निंग एटीट्यूड अगर आप अपना रखेंगे, सीखने का आप अपना नजरिया रखेंगे, तो आप, मुकेश सर एक बात बोलते हैं बहुत अच्छी, कि अगर आपके अंदर सीखने की भूख है तो नाली में पड़ा हुआ शराबी भी आपको सिखा देगा। तड़प है तो नाली में पड़ा हुआ शराबी सिखा देगा, आपके घर का छोटा बच्चा सिखा देगा। लेकिन नहीं है तड़प और भूख तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर भी कुछ नहीं कर सकता। पहला पॉइंट यही बनता है कि आप और मुझे, यानी हमें, परफेक्शन is paralysis, कोई भी व्यक्ति परफेक्ट नहीं होता है, कोई भी व्यक्ति परफेक्ट नहीं होता है। तो हमें लर्निंग एटीट्यूड जो है अपना एवरी टाइम बना के रखना है, सीखने की ललक रखनी है, इच्छा शक्ति अपनी स्ट्रोंग होनी चाहिए सीखने के लिए। और सीखने के लिए बहुत सारे अपने पास में आज की डेट में हथियार हैं। आज सोशल मीडिया से आप सीख सकते हैं। सोशल मीडिया में टाइम किल मत करें, वेस्ट मत करें, जो काम की चीजें हैं वो निकाल लीजिए आप। दूसरा, आप के पास में डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जूम है, यहाँ से आप बहुत बेहतरीन तरीके से सीख सकते हैं। बहुत मीटिंग है, बहुत ट्रेनिंग है जो है इसके ऊपर होती रहती है, वहां से आप जो है सीख सकते हैं। Miracle morning एक बहुत बड़ा सोर्स है, यहाँ से आप जो है सीख सकते हैं। आप फिजिकली प्रोग्राम से सीख सकते हैं। आप ट्रेनिंग जो है आपके एरिया में जो भी होती है उसको मिस मत करें, उसको जरूर अटेंड करें। वहां ट्रेनिंग से आपको बहुत मटेरियल मिलता है, वहां से आप सीख सकते हैं। यूट्यूब से ऑडियो वीडियो के माध्यम से जो है आप सीख सकते हैं। यानी सीखने के लिए आपको खुद को तैयार करना पड़ेगा। और ये लाइन सीखने की मैं कंक्लूड कर रहा हूं कि खुद को भरोगे नहीं तो छलकोगे कहां से। यानी हमें सीख के अपने आप को परफेक्ट बनाना है ताकि हम अपनी टीम को भी परफेक्ट बना सकें। अपने अपने जितने भी सवाल हैं, आपके जो भी क्वेश्चन हैं, अब सारे सवालों के जवाब आपके इस इंडस्ट्री के आ चुके हैं। कोई भी कहीं भी फंसते हो तो यूट्यूब पे मिल जाएगा, गूगल पे मिल जाएगा, सीनियर अपलाइन के माध्यम से मिल जाएगा, मीटिंग में मिल जाएगा, सेमिनार में मिल जाएगा। Number one. Number two, types of working. ये जो इंडस्ट्री है ना, अगर इस इंडस्ट्री में हमने अपनी वर्किंग स्टाइल को चेक कर लिया तो हम कहीं तक भी जा सकते हैं, कहीं तक भी। इस इंडस्ट्री के अंदर आपकी वर्किंग कई प्रकार की होती है। आप इस इंडस्ट्री में ओनर भी आप ही हैं, मालिक भी आप ही हैं, मैनेजर भी आप ही हैं, सुपरवाइजर भी आप ही हैं और लेबर भी आप ही हैं। यानी कई टाइम पे आपको लेबर का काम भी करना पड़ेगा, सुपरविजन भी आपको टीम की करनी पड़ेगी, मैनेजमेंट के काम भी आपको देखने पड़ेंगे, मालिक वाले काम ओवरऑल जो है आप हैं। आप अपने
एक मोटरसाइकिल है ना।
अच्छा हाँ। हम्म, हाँ।
टीम का मैनेजमेंट भी आपको देखना पड़ेगा एक टाइम पे। आपको ओवरऑल हर जगह पे आपको ऑलराउंडर बनना है। और ऑलराउंडर जो लोग होते हैं ना, उनकी बहुत वैल्यू होती है। क्रिकेट में ऑलराउंडर लोग बहुत जो है ना वैल्यू रखते हैं। बहुत सारे आते हैं, बहुत सारे जाते हैं। बॉलर कभी आ रहा है, कभी जा रहा है, बैट्समैन को कभी टीम में रखा जा रहा है, कभी बाहर किया जा रहा है, लेकिन ऑलराउंडर की वैल्यू हमेशा बनी रहती है। तो हमें ऑलराउंडर बनना है जो कहीं भी खड़ा कर दो, हर जगह जो है अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दिखाएगा। तो ऑलराउंडर बनने के लिए हमें हर चीज में एक्सपर्ट होना जरूरी है। उसमें डिजिटली वर्किंग में आप एक्सपर्ट हो, उसमें फिजिकली वर्किंग में आप एक्सपर्ट हो, उसमें फोनिकली में आप एक्सपर्ट हो। ये नहीं है कि आप डिजिटल बहुत अच्छा करते हैं लेकिन फिजिकल नहीं कर पाते, आप फिजिकल बहुत अच्छा कर रहे हैं लेकिन आप डिजिटल नहीं कर पाते, आप फोनिकली नहीं कर पा रहे हैं, आप दूसरी चीजें कर पा रहे हैं। ओवरऑल आपको हर लाइन में जो है एक्सपर्ट बनना पड़ेगा। अपनी वर्किंग की टाइप्स को जो है हमें समझना पड़ेगा कि हमारे वर्क क्या-क्या है, आपके काम क्या-क्या है, और यही काम जो है आपको आप बहुत बेहतरीन लेवल का जो है लीडर बना सकते हैं। ये बेहतरीन लीडर बनने के लिए आपको मल्टीटास्किंग जो है होना पड़ेगा, ऑलराउंडर आपको जो है बनना पड़ेगा। इसमें एक पॉइंट मैं लेना चाहूंगा, इसमें एक पॉइंट जो है मैं लेना चाहूंगा कि हमें सेलिब्रिटी नहीं बनना है, सेलिब्रिटी हमें नहीं बनना है। कई बार छोटा सा लेवल आते ही जो है ना हम अपनी फीत को देखने लग जाते हैं, हम अपनी पिन को देखने लग जाते हैं। मैं किसी पर्टिकुलर लेवल की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन लेवल साइड में है, लेवल जिस लेवल पे आप आए हैं ना उससे बड़े लेवल भी अभी हैं, उससे बड़े लेवल भी अभी हैं इस इंडस्ट्री के अंदर। तो हमें अपने लेवल को नहीं देखना है, लेकिन हमें अपनी वर्किंग को देखना है। पहली तारीख से लेकर तीस तारीख तक के अपने शेड्यूल को मैनेज करके हमें अपनी वर्किंग को देखना है कि हम कहां तक जा सकते हैं। और आज मैं जो कर रहा हूं, क्या मैं अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूं, क्या मैं हंड्रेड परसेंट समर्पण दिखा रहा हूं, मैं अपने वन टू वन के प्रति, मैं अपनी होम मीटिंग के प्रति, मेरी टीम में जो लोग ज्वाइन हुए हैं उनके प्रति क्या मेरा हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट है, क्या मैं हंड्रेड परसेंट अपना दे पा रहा हूं या नहीं दे पा रहा हूं। अगर आप कहते हैं मैं दे पा रहा हूं, that's great, very nice, congratulation, you are on right track. अगर आप अभी ये सोच रहे हैं कि मैं नहीं दे पा रहा हूं, तो आपको तुरंत प्रभाव से इसके ऊपर एक्शन लेना होगा। अपना खुद का मालिक आपको खुद बनना पड़ेगा, क्योंकि ये बिजनेस किसी अपलाइन का नहीं है, ये बिजनेस किसी डाउनलाइन का भी नहीं है, ये बिजनेस मेरा है, ये मेरा है, ये बिजनेस मैं इसको करूंगा। ये भावना रख के अगर आप काम करेंगे तो डेफिनेटली आप जो है बहुत बड़े लेवल पे जाएंगे। और नंबर थर्ड क्या है, विजनरी पर्सन बनना। विजन, अपनी जो सोच होनी चाहिए ना, अपनी सोच ये दस बीस हजार की नहीं, बल्कि दस बीस हजार लोग अपने नीचे ऐसे खड़े हों जो दस बीस पचास हजार रुपया महीने का कमा रहे हों। सोच बड़ी लेके हम काम करेंगे तो हमारा काम बहुत बेहतरीन होगा। यानी सोच बदलोगे तो सितारे बदलेंगे, नजर बदलोगे तो नजारे बदलेंगे। अगर हम अपनी सोच को चेंज करेंगे, हम सोच को बड़ा करेंगे, सोच को छोटी सोच और पैर की मोच इंसान को आगे नहीं जाने देती। आप लोगों ने बहुत जगह पे पढ़ा होगा, सुना होगा। इसलिए सोच का ही गेम है सारी की सारी। आप किस तरीके से इसको सोच रहे हैं, आपका एटीट्यूड क्या है, आपका नजरिया क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप मीटिंग के अंदर आए, आप मीटिंग में आपने क्या नोट्स तैयार किए, क्या क्या आपने लिखा, क्या क्या आप आज यहां से लेके जा रहे हैं, या सुबह आप आके बैठे जस्ट फॉर्मेलिटी के तरीके से आप बैठे और फॉर्मेलिटी के तरीके से आप निकल गए, दस साल तक कुछ ही नहीं होने वाला। लेकिन आपने सोच बनाई, yes I can do it, मैं करके दिखाऊंगा और अगले पांच महीने में, छह महीने में मैं कुछ बड़ा कीर्तिमान स्थापित करके दिखाऊंगा, आने वाली मार्च में मैं किसी बड़े मुकाम पे होऊंगा। इस विजन के साथ में अगर आप काम करेंगे तो डेफिनेटली सब कुछ आपके अनुरूप होता हुआ नजर आएगा। जैसा चश्मा लगाते हैं वैसा ही दिखता है, यानी हरा चश्मा लगाओगे तो सब हरा हरा दिखेगा। और विजन और सोच का चश्मा, अगर आप बड़ी सोच का चश्मा लगा के चलेंगे ना कि मेरे को बहुत बड़ा यहां से निकालना है, तो डेफिनेटली आप बड़ा जो है निकाल सकते हैं। And fourth one is commitment. ये गेम कमिटमेंट की है, ये सारी की सारी गेम जो है ना कमिटमेंट की है, संकल्प की है, और संकल्प का कोई विकल्प नहीं होता। रोजाना अपने आप से संकल्प करें, चाहे दो प्लान का आप संकल्प करके चलो, चाहे 200 पीवी आज दे के आऊंगा, निकाल के आऊंगा, उसका आप संकल्प करो, चाहे आज मैं दो डिजिटली प्लान जो है दिखाऊंगा, फिजिकली प्लान दिखाऊंगा, आज मैं दो साथियों को जो है Miracle Morning के अंदर लेके आऊंगा, आज मैं अपने सीनियर के पास में दो लोगों को मिलवाने के लिए लेके जाऊंगा, या मैं आज दो लोगों को पिकअप सेंटर की विजिट करवाऊंगा। मैं कमिटेड हूं कि मैं संकल्प लेता हूं कि इतने लोगों को मैं इस प्रोग्राम के अंदर जो है बिठाऊंगा। संकल्प कीजिए, संकल्प का कोई विकल्प नहीं होता है। अभी नवरात्रि चल रही है, फेस्टिवल चल रहे हैं, फास्ट रख रखे हुए हैं बहुत सारे लोगों ने, आप में से भी बहुत सारे लोग फास्ट रखे हुए होंगे। फास्ट क्या है? Fast is a commitment. हमारी आस्था है, हमारी श्रद्धा है, लेकिन उसके साथ साथ एक संकल्प जुड़ा हुआ है कि मैं पूरे दिन में ये इन इन चीजों का परहेज करूंगा, आटा नहीं खाऊंगा, खटाई नहीं खाऊंगा, या एक्स वाई जेड अलग अलग जगह के अलग अलग कल्चर के लोग बैठे हैं, अलग अलग स्टेट के लोग बैठे हैं, तो हर जगह पे अपने अपने जो है रीति रिवाज हैं। उन रीति रिवाज के मुताबिक हम कमिटमेंट करते हैं कि मैं ये कमिटमेंट करता हूं कि मैं पूरा दिन ये नहीं करूंगा, है ना। वो संकल्प है और संकल्प का कोई विकल्प नहीं होता। तो हमें संकल्प अपना ये लेना है कि आप अपने काम के प्रति कितने कमिटेड हैं, बस यही है। और वो हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट किसी के बोलने से नहीं होनी चाहिए। अगर आप सीनियर के आदेश से काम कर रहे हैं, सीनियर बोलेगा तो काम होगा, तो फिर you are on wrong track. अगर आप अपने कमिटमेंट के साथ में काम कर रहे हैं, you are on right track. आपका खुद का समर्पण होना चाहिए आपके बच्चों के प्रति, अपने परिवार के प्रति, अपने समाज के प्रति, अपनी डाउनलाइन के प्रति, अपने सिस्टम के प्रति आपका कमिटमेंट बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। और वो कमिटमेंट ही आपको जो है आगे लेके जाएगा, वो कमिटमेंट ही आपको जीत दिलाएगा, वो कमिटमेंट ही आपको बड़े मुकाम पे लेके जाएगा। कमिटेड व्यक्ति ही इस इंडस्ट्री के अंदर आगे गए हैं।
कमिटमेंट में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। आप अपने अपने संकल्प तैयार कर सकते हैं। And fifth one is hard work, कड़ी मेहनत। कुछ समय की ये कड़ी मेहनत आपके हुलिया और हालात को बदल कर रख सकती है। माफी चाहता हूं, शब्द अगर थोड़ा सा बुरा लग रहा है आपको, चेंज कर सकती है बिल्कुल। आप ऐसे मुकाम पे पहुंच जाओगे कि आप सैकड़ों हजारों लोगों को रोजगार दे सकते हो, जिस चीज की हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा जरूरत है। कोई भी सरकारें आ रही हैं वो अपने कमिटमेंट करती हैं, मैं दो लाख नौकरियां दूंगी, पांच लाख नौकरियां दूंगी, आपको पता है क्या होना है क्या नहीं होना है। हमें हमें हम हम भाग्यशाली हैं कि हम ऐसी इंडस्ट्री के अंदर हैं कि हमें कहीं हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ रही है। हम ऐसे हाथ हमारा रहता है, हम लोगों को रोजगार दे पा रहे हैं, खुशी महसूस होती है। आप अपने हार्ड वर्क के एटीट्यूड को रखो, आप अपने नजरिए को कड़ी मेहनत वाला रखो, क्योंकि जो लोग ब्लेम करते हैं एक दूसरे को वो हमेशा नीचे जाते हैं और लर्निंग एटीट्यूड वाले लोग ही हमेशा ऊपर जाते हैं। तो हमें लर्न करते रहना है, सीखते रहना है। हार्ड वर्क कैसे करें, हार्ड वर्क आज का कल का आपका स्मार्ट वर्क है। आज की आपकी कड़ी मेहनत कल का आपका बच्चों का फ्यूचर ब्राइट कर देगी। आज आपकी चौबीस घंटे में से अगर आप नौकरी कर रहे हैं या आप और काम कर रहे हैं, दो चार पांच घंटे छह घंटे आप इस इंडस्ट्री को दे रहे हैं, तो आप अपने टाइम को किल नहीं कर रहे हैं, आप अपने टाइम को इन्वेस्ट कर रहे हैं। और ये इन्वेस्टमेंट आपकी बहुत बड़े मुकाम पर आपको जो लेके जाएगी। इसके लिए आपको कड़ी मेहनत करने के लिए सुबह से लेकर शाम तक थकना हारना ये चीजें छोड़ दो। कुछ दिन की ये मेहनत है। अगले तीन साल जिस व्यक्ति ने जम के काम कर लिया ना, इंडस्ट्री क्या बोल रही है, डब्ल्यू एफ डी एस से क्या बोल रहा है कि पिछले तीन साल की ग्रोथ खतरनाक रही है हिंदुस्तान की, और अगले तीन साल की और ज्यादा खतरनाक होने वाली है, और सन दो हज़ार सैंतीस तक इंडिया नंबर वन पे होने वाला है। और जो आप पांच सात दस साल लगा लिए ना जम के, पांच साल दस साल जम के लगा लिया आपने नेटवर्क बनाने के लिए, कई पुश्तें सेट कर जाएंगे, कई पीढ़ियां अपनी सेट हो जाएंगी। क्योंकि rcm business दो साल तीन साल का नहीं, चौबीसवीं एनिवर्सरी मना रहा है और एक सौ चौबीसवीं में मनाएगा। तो ये तो सेट है, पूरा का पूरा सिस्टम सेट कर दिया गया है। अब हमें अपने आप को सेट करना है और हार्ड वर्क जो है, कड़ी मेहनत ही जो है आपको वहां तक लेके जा सकती है। थोड़ा शॉर्ट में ले रहा हूं, समय कमी है, दो मिनट रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है रिस्पॉन्सिबल पर्सन बने, रिस्पॉन्सिबिलिटी ले। जिम्मेदारी कभी दी नहीं जाती, जिम्मेदारियां हमेशा ली जाती हैं। रिस्पॉन्सिबल बने, जिम्मेदार बने, और वो जिम्मेदारियों का खुद के अंदर एहसास हो कि नहीं, मेरे को यहां तक नहीं रुका रहना है, मेरे को और आगे जाना है, मेरे को और प्रोग्रेस करनी है, मेरे को और अचीवमेंट चाहिए, मैं यहां तक रहने के लिए नहीं आया हूं। अगर यहीं तक रहना होता, मेरे को जो भी आपके लेवल है, वो कुछ भी लेवल है, एक्स वाई जेड किसी भी लेवल पे आप हैं, satisfaction is the death of success. आपको आगे बढ़ने के लिए अपने खुद को रिस्पॉन्सिबल बनाना पड़ेगा। आपके सीनियर ने कोई काम दिया आपको, अब उसके बाद सीनियर को फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। सीनियर ने कोई काम दे दिया, उसको कंप्लीट करके और उसका रिप्लाई भेजिए। ये एक अच्छे रिस्पॉन्सिबल पर्सन का एक बहुत बड़ा गुण है। तो हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी समझनी है। छोटे छोटे कामों में रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सकती है, छोटे छोटे कामों में, फोनिकली हो सकती है, डिजिटली हो सकती है, फिजिकली हो सकती है, एक्स वाई जेड किसी भी टाइप की हो सकती है। तो रिस्पॉन्सिबल आप बने। और फिफ्थ वन और नेक्स्ट वन इज सिस्टम से प्लग इन कर दो अपनी टीम को और अपने आप को सिस्टम के साथ में जोड़ दो। अपने खुद के सिस्टम जो लोग बनाएंगे वो फेल हो जाएंगे, लेकिन सिस्टम के साथ में अगर आप अपने आप को प्लग इन कर लोगे तो डेफिनेटली आप बहुत आगे जाओगे। और सिस्टम आपका क्या कहता है? सिस्टम ये कह रहा है कि सीनियर के साथ प्लग इन कर दो, सिस्टम कह रहा है कि मीटिंग सेमिनार के साथ में प्लग इन कर दो, सिस्टम कह रहा है कि कंपनी के साथ में प्लग इन कर दो। सिस्टम के साथ आप प्लग इन कीजिए। और miracle morning is a complete system. Miracle morning is a complete system. अगर आपको अपनी टीम को बहुत बड़े लेवल पे जाना है तो आपको Miracle Morning को डेली प्रमोट करना चाहिए। अगर आपको चाहिए कि मेरी टीम में नई नई अचीवमेंटें आए तो आपको Miracle Morning की खूब प्रमोशन करनी चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि मेरी टीम में खूब लीडरों की संख्या बढ़े अगले एक साल के अंदर, तो Miracle Morning को खूब प्रमोट करो। अगर आप चाहते हैं कि लाखों लोगों का मेरा विशाल नेटवर्क हो और मेरा बिजनेस ऑटो मोड में आ जाए, तो आपको Miracle Morning के ऊपर खूब जबरदस्त तरीके से काम करना चाहिए। और miracle morning is a complete package my dear leader. एक स्टोरी आती है, ब्रांड पार्टनर आते हैं, होस्टिंग एमराल्ड की आती है, एक नॉलेज कैप्सूल मिलता है, ये बहुत ही, और लास्ट, लास्ट में जो है गुरुदेव का मैसेज रहता है। तो ये एक कंप्लीट पूरा पैकेज है जिसको आपको जो है एवरी डे इसका प्रचार प्रसार करना है। हैंड रेज करके कमिटमेंट आप जो है अपना दिखाइए कि मैं कम से कम दो साथियों को जरूर रोजाना Miracle Morning के अंदर लाने का कमिटमेंट करता हूं। डिजिटल हैंड रेज कर सकते हैं एक बार, कितने लोग वायदा करते हैं हमारे साथ में कि रोजाना दो का कमिटमेंट जो है आप जरूर लीजिए और सच्चा कमिटमेंट लीजिएगा माय डियर लीडर। दो लोग, मिनिमम दो लोगों का कमिटमेंट जरूर लीजिए कि दो लोगों की तैयारी जो है, मैं हर रोज का कमिटमेंट लेता हूं, संकल्प लेता हूं कि मैं दो लोगों को जरूर जो है इनवाइट करूंगा और मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी जिम्मेदारी है, मैं पूरे कमिटमेंट में पूरा संकल्प लेता हूं कि दो लोगों को मैं Miracle Morning के साथ में रोजाना जोड़ने के ऊपर अपनी तरफ से अपने हंड्रेड परसेंट प्रयास करूंगा। अगर आप दो लोगों को लाने का अपना प्रयास करते हैं ना साहब, तो ये Miracle Morning को सुपर डुपर हिट और हिंदुस्तान की नंबर वन Miracle Morning बनने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है। Thank you very much. आप सबसे बात करके मुझे अच्छा लगा, बहुत बहुत धन्यवाद। परमात्मा आपको सबको खुश रखे। समय हमारा ओवर हो चुका है। जय RCM.
Thank you Gurudev, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। और बहुत शानदार बड़ी सोच के साथ हमें इस काम को आगे बढ़ाना है और सर ने बहुत अच्छी बात बोली है।